हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आप लोगों के सामने खड़ी हुई है ब्रांड न्यू KTM Duke 125। जय दोस्तों ये duke 125 नई मॉडल है। इसमें आपको BS6 E20 वाला जो नॉर्म्स वाला इंजन है वो आपको देखने को मिल जाता है। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में इस बाइक के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों आप लोग जानते हैं मॉडर्न, अगर आप देखें मॉडर्न 125 बाइक तो वो KTM की duke 125 भी है, सबसे ज़्यादा मॉडर्न निकल के आती है। दोस्तों इसमें आपको जो फीचर मिलता है वो इंडियन मार्केट में कोई और ड्यूक या फिर मतलब कोई और 125 बाइक में देखने को नहीं मिलता है। इस बाइक की खास चीज़ है। सो इसकी इस वीडियो में दोस्तों इस बाइक के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सकें। तो चलिए फिर आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है कोई भी चीज़ खरीदने वाले खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। जितना हमारे पास पैसा होता है, जितना हमारे पास बजट होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। दोस्तों आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा, new 125 ex showroom price आती है लगभग one lakh seventy eight thousand, एक लाख अठहत्तर हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये बाइक एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले दोस्तों ऑन रोड प्राइस के बारे में तो आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस लगभग two lakh ten thousand rupees, दो लाख दस हज़ार रुपये के आसपास की ऑन रोड प्राइस देखने को मिल रही है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आ जाते हैं दोस्तों रिव्यू में। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं E20 की बैचिंग, जिससे आपको समझ में आता है कि ये नई मॉडल है। पहले मैं इसकी की ऑन करता हूँ, फ्रंट लाइट के बारे में बात कर लेंगे। फ्रंट लाइट का डिज़ाइन बहुत सुपर है दोस्तों। मेन लाइट में इस बाइक में आपको सबसे पहले जो एलईडी डीआरएल लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलती है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और इसकी एलईडी जो डीआरएल लाइट है दोस्तों बहुत ज़्यादा ब्राइट है। जब आप इसे नाइट में आप मतलब की ऑन करेंगे आपको तो पता चलेगा कि भाई आज ये एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो काफ़ी खास निकल के आती है। बट कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे ऐसा लगता है इस बाइक में ना एलईडी लाइट होना चाहिए। duke 125 में भी अब कंपनी को एलईडी लाइट दे देना चाहिए। जिस हिसाब से हम duke 125 के लिए पैसा देते हैं, मतलब जितने हम उसके बजट में इस बाइक को खरीद रहे हैं उसके हिसाब से दोस्तों इसमें जो एलईडी लाइट जरूर होना चाहिए, क्योंकि मेन लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको जो है हेलोजन लाइट देखने को मिल जाती है। जी हाँ, मेन लाइट यहाँ पे आपको हेलोजन मिल रही है। फ्रंट में इस बाइक में आपको डब्ल्यू पी के फोर्टी थ्री एम एम के U S D upside down suspension मिलते हैं। सस्पेंशन की क्वालिटी आपको बाइक में बहुत सुपर देखने को मिलेगी। फ्रंट में इस बाइक में आपको वन वन जीरो सेवेंटी के आसपास के टायर साइज मिलता है। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको dual channel anti sorry single channel anti lock braking system देखने को मिल जाता है। अगर बात करूँ प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको थ्री हंड्रेड एम एम, तीन सौ एम एम की जो प्लेट साइज है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है।
प्लस आपको बाइक में फोर पिस्टन कैलिपर भी मिलता है, जो कि duke 125 एक लौती बाइक है जिसमें आपको ये चीज़ मिलती है। बात करें इंजन के बारे में दोस्तों, इंजन टाइप में इस बाइक में आपको 124.7 सीसी का liquid cool DOHC single cylinder जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों, ये मैक्सिमम पावर में 14.5 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड मैक्सिमम टॉर्क में इसमें आपको लगभग 12 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। यानी कि दोस्तों बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जा रहा है। सो, इसमें आपको लिक्विड कूल इंजन मिलेगा, फ्यूल सिस्टम में आपको एफ आई मिलता है। लिक्विड कूल इंजन होने की वजह से कूलिंग की एफिशिएंसी इसकी बहुत अच्छी है। Duke 125 Indian market में इकलौती ऐसी बाइक है दोस्तों जिसमें आपको लिक्विड कूल इंजन मिलता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। duke 125 इकलौती ऐसी बाइक है जिसमें आपको छह गियर देखने को मिलता है इंडियन मार्केट में, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों इस बाइक में आपको E twenty B S six Thomson engine मिलता है, bore size fifty eight M M है, stroke size forty seven point two M M के आसपास की आपको बाइक की देखने को मिल जाती है। तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए बात कर ली इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। आपको बता दूं ये बाइक मिनिमम आपको लगभग 45 टू 50 के आसपास का माइलेज ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में दोस्तों इस बाइक को लगभग 14 सेकंड के आसपास के लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी 120 से 125 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है। ना कि परफॉर्मेंस भी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलती है। अब आते हैं रियर प्रोफाइल। रियर में आपको बाइक में डब्ल्यू पी के जो मोनोशॉक सस्पेंशन आपको बाइक में मिलेंगे, काफ़ी अच्छे सस्पेंशन कंपनी ने यहाँ पे ऑफर किया है। ये रियर का अंडर बेली एग्जॉस्ट है जो कि आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। दोस्तों रियर में इस बाइक में आपको 150 60 के आसपास के टायर साइज आपको रियर में मिलेंगे, प्लस रियर में बाइक में आपको 220 एम एम के जो डिस्क प्लेट है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी प्लेट आपको बाइक में मिलेगी। प्लस टेल लाइट दोस्तों आपको इस बाइक में एलईडी देखने को मिलता है, एलईडी टेल लाइट कंपनी ने यहाँ पे दिया है। टर्न सिंगल लाइट भी आपको एलईडी मिलेंगे। सीट में दोस्तों इस बाइक में आपको पहले आप ग्रेवरेज की क्वालिटी देखें, ये काफ़ी सुपर है। सीट में बाइक में स्प्लिट सीट आता है, वन नाइन टू दो पार्ट में सीट है। सीट की जो क्वालिटी है आपको बहुत बेहतर देखने को मिलेगी। ये बाइक का टैंक डिजाइन है, यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की जो बैचिंग है वो भी आपको बाइक में मिल जाती है। देख पाने यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की बैचिंग मिलती है। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में, स्पीडोमीटर दोस्तों इस बाइक में आपको फुली जो डिजिटल मीटर है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। वही दोस्तों अगर बात करें स्पीडोमीटर के फीचर्स के बारे में, तो इसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर आपको मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है। प्लस बाइक में आपको जो है नॉर्मल सारे फीचर देखने को मिलेंगे। दो फीचर से आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। बस एक चीज़ की मुझे कमी लगती है दोस्तों इस बाइक में ना, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं है। कंपनी अगर वो चीज़ डाल दे तो आई थिंक ये और भी बेहतर हो सकती है। तो आई थिंक कंपनी को वो चीज़ यहाँ पे ऐड कर देना चाहिए। बाकी सारी चीज़ आपको बाइक में जो है बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। एंड पर्सनली दोस्तों आप लोगों को ये बाइक कैसी लगती है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात कर इस बाइक की डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। बाइक की ओवरऑल लेंथ है two double zero two M M की, ओवरऑल विड्थ है eight seventy three M M की, ओवरऑल हाइट है बारह सौ चौहत्तर एम एम की, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ पचपन एम एम का, सीट हाइट है इसकी आठ सौ बाईस एम एम की, व्हील बेस है तेरह सौ तेरह सौ सड़सठ एम एम का, कर्व है वन फिफ्टी नाइन के जी के आसपास का मिलता है। सो दोस्तों brand new KTM Duke 125 का complete specification review. I hope दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।